जैहिन प्यारे दोस्तों मैं प्रकासवस्ती कानपुरवाला प्यार दोस्तों आज एक किताब का रिव्यू कर रहे हैं जो कि रेलवे की किताब है जिसका नाम है RRB2024-2024 ये किताब यूथ पब्लिकेशन की आती है इससे पहले इसके दो एडिशन आज चुके हैं हम पहले इसको समझाते हैं ये किताब चैक्टर वाइस टाइब वाइस प्रॉपर वे में होती है यानि किसी बच्चे को अगर बेसिक आता है बेसिक का सिंस क्या 4-5 मैंने वो आफ लाइन कोचिंग गया और उसे अब टाइब वाइस सीखना है हर एक चैक्टर को बैतरीन ढंग से तो ये किताब उनके लिए साफी हेलफुल होती है नो डाउट बहुत ज़्यादा हेलफुल होती है आज की डेट में जो रेलवे में बच्चा सेलेक्ट हुआ है आप उनसे पूछ सकते हो आपको समझ में आया होगा याद रहे इस किताब से आपको सीखने को मिलेगा जैसे चार पांच मेंने आफ लाइन कोचिंग की वहाँ दो चार पांच जार कोशन आपने लगाए उसके बाद आपको प्रॉपर वे में कोई किताब अगर लगानी है तो रेलवे की किताब आपके सामने है आर आर बी टू जीरो टूफोल इस वीडियो को पूरा देखना आपको हर एक चीज़ समझ में आएगी बात समझ में है इस किताब का हम रिव्यू दे रहे हैं तो आपको हम प्रॉपर समझाएंगे इस किताब में हर एक चैप्टर को प्रॉपर टाइब वाईस में दिया गया है यानि आप जो किताब लेके बैठेंगे तो आपको समझ में आएगा बात करते हैं इसके latest edition में कितना question है और कौन से question को attend किया गया है ये latest edition में हम आपको बताने जा रहे हैं सामने दिक्रा होगा 2019 का जो group D ntpc हुआ था वो 2022 में हुआ था group D 2019 का वो भी 2022 में हुआ था ठीक है तो यहां पर stage 2 का 15 उसके question सारे के सारे लिए गया है और ये 16706 question को compile किया गया है compile करने के बाद हर एक chapter में इस हिसाब से question बनाए गया है यानि 16706 question को compile करके यानि सेम पैटर्न के थोड़े 19-20 logic के हटा कर 514 plus question में convert किया गया है हर एक chapter में कितने question है वो आपके सामने प्रॉपर लिखे हुए है ठीक है आप उसे देख सकते हैं और समझ सकते हैं ठीक है इस किताब का अब इसी किताब के और वर्जन के बारे में हम चर्चा करते हैं मैंने आज से दो या तीन साल हो रहे होंगे जब मैंने अपना नया YouTube channel बनाया तो सबसे पहले हमने इसी किताब को पढ़ाया इसका पहला वर्जन पहला वर्जन 84-18 के नाम से आज की डेट में जो रेलवे एंटीपिसिक गुरूपडी में बच्चे सेलेक्ट हुए हैं हजारों नहीं लाखों में वेकेंसी थी कमद गया न अग उन बच्चों ने इस किताब को ज़्यादा फोलो किया हुआ है मैंने भी यूटूब में पढ़ाया बहुत से यूटूब में टीचर ने पढ़ाया मैंने इस किताब को पूरते निसुल की यूटूब में पढ़ा रखा है जैसे आपने आफ लाइन कोचिंग कर रखी और आपके पास अगर ये वाली किताब है और अभी तक सौल नहीं कर पायो तो इस पूरी किताब का सुलूशन यूटूब पर एक प्रॉपर एक बहतरीन प्लेलिस्ट पड़ी हुई है हां इस किताब में कौन से कोशन नहीं होंगे तो बस याद रहे गुरूब डी जो 2022 में हुआ एंटीपीसी 2022 इससे पहले के एक्जाम के सारे कोशन इस आप में जो यह पहले एडिशन में आई थी उसमें 3695 है पहले एडिशन में क्या है 3695 और जो तीसरा एडिशन अभी हाली में लॉंच हुआ है बावन सो चौदा प्लस कोशन है कुल मिलाकर आप समझ गए होंगे कि 16-17 सो कोशन हमारा कही ना कहीं थार्ड एडिशन में अपडेटेड है क्योंको पुराने कोशन को हटाया जाता है थोड़ा बहुत 19-20 कि आगया होगा अपडेशन में डाला जाता है फिक है वो किताब लगाने के बादी मालुम चलता है तो इस किताब का पूरा सोलूशन यूटूब पे हमारी द्वारा पढ़ाया गया है प्लेलिस्ट यूटूब पे पढ़ी हुई है और कई ना कई लाखों बच्चों को इससे काफी बेनिफिट हुआ है मेरे यूटूब चैनल का नाम प्रकास सरमैथ है प्यारे दोस्तों जब इसमें प्लेलिस्ट में जाओगे कहां जाओगे ये प्लेलिस्ट में जाओगे तो होट सारी किताबों के सलूशन है यह नहीं कि एक किताब के सलूशन है बहुत सारी किताबों के सलूशन है तो यहाँ पर जब जाओगे तो आप देखोगे यूथ का यूथ पब्लिकेशन की कई सारी किताबों का सोलुशन भी है इसमें ये आप देख रहे होगे ये थमनेल लगे हुए और कहीं ना कहीं प्यारे दोस्तों ये 147 में 90 वीडियो ये 147 का वीडियो प्लेश दिख रहा है 90 वीडियो उसी किताब के हैं जो आपको बताया है जो फर्स्ट एडिशन है प्रॉपर और इसको आप जाएंगे तो हर एक वीडियो में एक लाग दो लाग चार लाग लोगों ने देखा हुआ है ठीक है बैतरीन प्लेलिस्ट है अगर आप नए बंदे हो तो आप सीख सकते और नए किताबों का प्रेक्टिस कर सकते हो तो पहली बात जिसके पास ये किताब है और उन्होंने आज तक नहीं तो पहले इसको अपstudis जनों बात समझ में आए सोयम से अभ्यास करने में ज्यादा benefit होता है किताब लगाने का मतलब अब जिसमने पुरानी किताब खरीद रखी अभी पढ़ी नहीं तो पहले उसको पर डालो और फिर तो नया तो लगाना ही लगाना है जब examination से पहले तो ये किताब का पूरा solution YouTube पर निसुल पढ़ा हुआ है इसका first edition कैसा पढ़ाता हूँ वो देख सकते हो इसका second edition आया जब NTPC का paper हो गया था group D का नहीं NTPC का paper हो गया था CBT1 हो गया था उसके बाद इसका second edition आ गया इसका नाम था 13706 कोशनों को compile किया गया और उसमें कोशन थे 4481 प्लस प्लस यानि जिनके पास ये second edition है इसको भी हमने पूरा का पूरा पढ़ाया हुआ है YouTube पे live class बाकी प्रकास अवस्ति एप में 99 का course रखा हुआ है इस किताब में यानि 50% वीडियो तो आपको YouTube पे मिल जाएंगे और पूरी किताब को well manner proper way में सीखना है इस किताब जिसे जिसके पास ये वाली किताब है तो उसको अब क्या ये किताब पढ़ ली और group D के latest question लगा लिए मुद्दा ही खतम और क्या बचा मेरे दूसरे आप बताईए जिसके पास पहले सी ये किताब है group D के latest question लगा लिए उसका selection हो गया तीदी सी बात तो 4801 प्लस प्लस कोर्शन है बात समझ में आई इसका पूरा कोर्स नाम मात का सुर्ग 99 प्रकास वुस्ति एप में पढ़ा हुआ है ठीक है तो देखा जाए फर्स्ट एडिशन सेकेंड एडिशन हमने करा दिया अब बात आती है कि बहुत से बच्चे हमको क कप कराओगे थर्ड एडिशन कप कराओगे प्यारे दोस्तों किताबों को हमें कई बार पढ़ना होता है जिन बच्चों ने पहला एडिशन पढ़ लिया था और जब सेकेंड एडिशन पढ़ा और पेपर पास में था उनका रिजल्ट काफी अच्छा हुआ रिजन क्या है कि पहले एक बार हम लोग पढ़ लेते हैं दुवारा हम रिविजन उस किताब से नहीं उसका लेटिस्ट वर्जन से अगर कर रहे हैं तो और आपको बेनिफीट होता है क्योंकि कई बार आपको पोशन रिपीड होते हैं तो याद होते हैं बहुत से चीज़े हम लोग भूल यह किताब है एंटी पीसी के एक्जाम तक ठीक है तो अब जब भरती नहीं आएगी आने वाले समय में आरपी अप कॉंस्टिबल आरपी अप एसाई और कहीं ना कहीं आपका क्या कहते हैं एलपी की भरती आने की उमीद है बहुत से अच्छे यूटूबर ने ठीक है वीड के पहले नहीं आनी है ठीक है तो कहीं ना कहीं इस किताब का पूरा सुलूशन हमने दे रखा है प्रकासवस्ति एप में प्यारे दोस्तों जब भरती आ जाएगी जब भरती आ जाएगी तो मैं इस किताब से आपका प्रॉपर रिविजन कराऊंगा रिजन क्या है कि कई बार अगर हम पढ़ते हैं किसी किताब को और चैप्टर वाइस पढ़ते हैं तो हमारा दिविजन होता है और हम बहत्रीन नमबर लाते थी कि आजकर हम सेलेक्शन के लिए पढ़ रहे हैं तो हमरे साथ खेला हो जाता है समझे नहीं सिर्फ सेलेक्शन के कि हमारा मलब पास हो जाए यह मालूम चला कि मल सो नंबर में से असी आ जाए पास हो जाए तो तुम्हेरे साथ खीला हो जाता है तब वो 40 45 50 नंबर आते हैं और अगर हम यह सोचने कि हम रैंक कर लिए कि हमारा सेलेक्शन तो तही है रैंकर बन जाए ठीक है टॉप करेंगे त नहीं समझे तो नहीं समझे देखो कहने का सिंस यह कि अगर सिर्फ पास होने की त्यारी कर रहे हैं तो तुम्हेरे साथ खीला हो जाएगा हमें टॉपर बनने की त्यारी करें तो टॉपर तो नहीं बने पर हमारा सेलेक्शन हो जाए आज की डेट में यही कम्पिशन है मेरे दोस्तों याद रहे तो आने वाले समय में जिस वक्त भरती आ जाएगी रेलवे की उसके दो-चार दिन बाद हम इस किताब को एक-दो मेने में करा देंगे भई आप लोग जानते हूं मेरी स्पीड बहुत सुपर फास्ट है बावन सो चौदा कोशन यानि दो मेने में हम इस किताब को कंप्लेट करने में सच्छा में क्योंकि हमने आपको बता दे जब यह NTPC किताब आय थी आप विश्वास नहीं मानोगे 40 दिन के अंदर 4481 कोशन हमने करा दिये थे इतनी स्पीड से परड़े 100-500 कोशन कराते थे 40 दिन के अंदर हमने 40 या 45 दिन में करा दिया था तो इस किताब का रिविव क्या है यह सुन लो एक बहतरी किस किताब है जो बच्चे अब नए हैं रेलवे की तियारी कर रहे हैं जो बच्चे नए हैं और अब इसका रिविवी सुन लो जो बच्चे नए आब रेलवे की त्यारी कर रह तो चाल से त्यारी कर रहा है, थो सबके लिए अलग-अलग किताब का रिव्यू होता है, ये बात बिलकुल मार्ट में सेट करो, जो बिलकुल नए बच्ची हैं मार्केड में, 4-5-6 मेंने कोई offline coaching कर रहे हैं और पढ़ रहे हैं तो ये किताब आपके लिए helpful है आप पढ़ सकते हैं और सीख सकते हैं बात समझ में आया तो उमीद है आपको ये proper review इस किताब का समझ में आया देखिए मैं पढ़ाता हूँ किताबे मेरे लिए तो हर एक किताब अच्छी है रीपर कुछ किताबे special होती है मेरे लिए जैसे ये किताब हमने आपको यूटूब में पढ़ाया था तो ये type wise था बच्चों को जादा समझ में आया चीदी सी बात है और लाखों बच्चों ने इसको like किया फिर जब इसका second version पढ़ाया तो जो बच्चे इस किताब को पढ पर दे रहते हैं समझे नहीं एंटी पिसी सीवटी वन हो गया था तो उन्होंने ये पढ़ा सीवडी टू के लिए और गुरुपडी के लिए उनको और अच्छा लगा और वो उनका रिजल्ट हुआ उनका रिजल्ट हुआ अभी क्या है कि आज की डेट में हमने इन दोनों किताबों को पढ़ाने के बाद बहुत सारी रेलबे किताबे पढ़ा रख ही बहुत सारी आप विश्वास मानों बहुत leaning अबर का ठीक है देख रहे हैं कि देख रहे हैं अधिकतर रेलवे और एससी उन्हीं की प्लेलिस्ट है अच्छा अभी मैंने आज की डेट में मैं आपके लिए क्या कर रहा हूं देखो यह वाले किताब तो अभी आई है कौन सी यह किताब तो अभी लॉंच ही है इससे पहले एक किताब और लॉंच हो गए थी पिनैकल की पिनैकल का 62 मैट उसे हम यूटूब पर प्रॉपर करा रहे हैं प्रॉपर करा रहे हैं प्लेलिस्ट बना दिये हैं उससे आपको अभी हम प्रैक्टिस करा रहे हैं जो बच्चे पहल हमारा काम है किताबों को पढ़ाना तो आपको हम बता देते हैं पिनैकल की किताब और इस किताब में अंतर क्या है एक तो नंबर ओफ कोशन का अंतर मिलेगा ही मिलेगा रीजन क्या है इसमें 16,706 लिखा हुआ है इसमें और उसमें भी अंतर इसमें ग्रुप D के भी कोशन मिलेंगे 2018 वाले पिनैकल का जो सेकंड एडिशन लेटेश्ट में है उसमें 2018 की ग्रुप D के कोशन नहीं है ठीक है अंतर आएगा तब भी वो 62 है ये बावन सो है एक चीज़ समझो लेकिन मैटर क्या है बेनिफिट क्या है आपको दो किताबें आज की डेट पे लगानी ही पड़ेंगे अगर आपको सेलेक्शन लेना है एक तो पिनैकल का 62 और एक ये वाली किताब पस जब तक रेलवे का एक्जाम नहीं होता है जब तक नहीं होता है तो इसमें ये ये जो 62 अगर रेलवे की लगा रहे हूं पहले सुनो हम पहले आप बताई देते हैं क्लियर देखे रिवीव के साथ क्योंकि जो बच्चा हमसे जोड़ा हुआ है वो पहले प्रॉपर समझ देखे देखो 62 प्लस ये पिनैकल का मैं आज की डेट में करा रहा हूँ ये किताब उन सभी बच्चों के लिए हैलफूल है है जिनों ने या तो ये पढ़ रखा है या तो ये पढ़ रखा है बास समझ में है या तो ये पढ़ रखा है इनमें से एक किताब भी उसने पढ़ रखी है तो अगर वह सिर्फ बासर सो को लगा लेता है ठीक है दुनिया की कोई ताकद उसका सेलेक्शन रोप नहीं सकती है बास समझ में ह अज की डेट में क्या है कि सेलेक्षन के लिए हमें कई सारी किताबों को पढ़ना पड़ता है। सब yut Qui इन तीनों में से कोई एक किताब तो आपको पढ़ना ही पढ़ेगा अगर आपको सेलेक्सल लेना है क्योंकि ये टाई वाइस आपके कॉंसेप्ट बैतर करेगी और कॉंसेप्ट मैंने पढ़ाए हुए हैं किताबे तो सभी अच्छी होते हैं कुछ न कुछ टीचर का भी रोल होता है जब आप हमारे सोलूशन को देखेंगे किस माध्यम से और कैसे धंग से प लिए निधी फिट होगा तो इन मोटा-मोटा समवलो इन तीनों में से कोई भी अगर आप के पास एक किताब है और आप पुराने बच्चियों तो बासट यह सो मैत के साथ आपका सेलेक्षिन त्हें है बिलकूल क्लियर बता रहे हैं तीनों में से कोई किताब नहीं तो बा बैतरीन किताब आने वाले समय में ये होगी, रिवीजन के तौर में तो बैतरीन किताब हो नहीं है, तो अभी के लिए इतना ही, इसको हम कप पढ़ाएंगे, ये बड़ा मुद्दा है, अभी से बता दे रहे, जब भरती आएगी, तभी हम इसको पढ़ा पाएंगे, पर अभ बच्चों ने ये किताब पहला और दूसरा एडिशन पढ़ाएं, क्या आपको बेनिफिट हुआ है की नहीं हुआ है, चरूर बताईएगा, ठीक है, और सेकिंड एडिशन का सोलूशन प्रकास सवस्ती आप में, 99 में, अगर जिनों ने, जिनके पास ये किताब है, अभी त जीवन में, प्रकास सवस्ती आप से आप पढ़ सकते हैं, धन्यवाद,